कोई भी टीम इस 20 करोड के प्राइज मनी के भरोसे नहीं रहती। कि पता चले सब लोग 60 गांट कर लें और धोनी को 20 लाग में खरीद लें और फिर टर्न लगा-लगा के खिलाएं। DLF ने IPL की बज़ाए DLF IPL बुलवाने के लिए 200 करोड दिये। इसलिए BCCI ने Deccan Chargers को Terminate करके Sunrises Hyderabad बना दी थी। चाइना और इंडिया विवाद के चलते फिर ये चीज टाटा को दी गई। और जब इतने लोग एक साथ कोई चीज देखते हैं तो वहाँ पर ब्रैंड्स इन्वाल हो जाते हैं। अगर किसी के पास पैसे हो तो वह जाके IPL की टीम खरी सकता है। या फिर कुछ specific लोग या companies ही होती हैं जो IPL की टीम खरी सकती है। इसका eligibility criteria क्या है और टीमें खरीदी कैसे जाती हैं। players कैसे select होते हैं और इतना पैसा लगाने के बाद भी IPL की टीम पैसा कैसे कमाती है। देखे अगर किसी को भी IPL की टीम खरीदनी है तो दो ही तरीके हैं उसके पास। वो IPL टीम उसी तरीके से खरीच सकता है। पहला तरीका है कि जो IPL की टीम उलेडी है, उनके ओनर से जाके बात करें, उनके शेयर खरीद ले, जैसा कि LIC ने किया, LIC ने 6% शेयर खरीद लिए चिननाई सुपर किंग के, और दूसरा तरीका है कि वेट करें जब BCCI अनॉंस करें नई टीम लाँच करने का, क्योंकि ऐसा कि एक कमपनी की कमाने की छमता, अगर एक कमपनी को बेचा जाए तो उससे कितने पैसे मिलेंगे, revenue और profit के basis पे decide होता है, तो जब BCCI invite करती है, तो जो eligible companies होती है, उनको ITT, Invitation to Tender खरीदना होता है, जिसकी cost होती है 10 लाग उरपय, प्लस GST, ये non-refundable fees होती है, इसके सारे terms and condition लिखे होते हैं, इसके बिना आप IPL की bidding process में बैठ नहीं सकते हैं, अभी ITT किसी दुकान पे तो मिलेगा नहीं, इसके लिए आपको email करना होता है, जैसा कि इस बार BCCI ने कहा था 2021 में, कि जिसको भी ITT चाहिए, 5 October 2021 से पहले वो email कर दे, ittipl21 at bcci.tv और ज़रूरी नहीं लिए कि आपने ITT खरीद लिया तो आप bidding process में बैठ ही जाएंगे, बिना किसी notice, बिना किसी reason के आपका ITT कभी भी cancel हो सकता है, जो लोग इसमें से shortlist होते हैं, सिर्फ उनको ये bidding process में बैठने का मौका मिलता है, bidding process में जो team होती है, उनका एक base price होता है, normally ये 1700 से 1900 करोड के बी पर bidding होगी, इसके लिए players को भी अपने आपको register करना होता है, अब अगर मैं cricket खेलता हूँ, तो क्या मैं अपने आपको register कर सकता हूँ, तो ऐसा नहीं है, तीन तरीके से players अपने आपको register करते हैं, पहले होते हैं, cab player, जिसने अपनी जिन्दिगे में एक भी match, team India से खेला होत है, उनको cad player बोलते हैं, दूसरे होते हैं विदेशी teams के player, और तीसरे होते हैं uncad player, इन players को state association अपने state से select करके भेजती है, ऐसे करके around 1100 से 1500 players का pool बन जाता है, जिसमें से 500 या फिर 600 shot list होते हैं, इसका सबसे बड़ा example है हर्दिक पंडिया, वो एक uncad player थे, जो की state के recommendation पे आय सेम यही चीज IPL में ना हो, कि पता चले सब लोग 60 गांट कर लें और धोनी को 20 लाग में खरीद लें और फिर turn लगा लगा के खिलाएं, इस चीज़ से बचने के लिए player जब अपने आपको register करते हैं, तो वो अपना base price set करते हैं, यह base price 20 लाग से 2 करोड के बीच में होता है इसके बाद पूरे process में players का कोई control नहीं होता है, एक ही team पैसे का जोर दिखा के सारे अच्छे खलाड़ी अपनी team में रखके, word 11 ना बना दे और IPL का सारा मज़ा खराब ना हो जाए, इसलिए bidding process के कुछ rules बनाए गए हैं, एक team में 18 से कम और 25 से जादा players नहीं हो सकते, और 8 से जादा विदेशी players नहीं हो सकते, हर team को एक limited amount दिया जाता है, जिसे purse कहते हैं, और purse की limit होती है, पहले limit 85 crores की थी और आब इसको 90 crores कर दिया गया है, इस 90 crores में से 18 से 25 players की team बनानी होती है, पहले marki players की bidding होती है, marki players यानि के जो बड़े players होते हैं, जिनका base price 2 crore होता है, और फिर groups में bidding होती है, जैसे batsmen के group आएंगे, फिर bowlers के group आएंगे और उन groups में bidding होगी, सही player select करना बहुत important होता है, इसलिए teams data science का use करती है, किस player की hard hitting ability ज़्यादा है, कौन सा player match winner है, या दो same stat के player में से किस पे ज़्यादा पैसा देना चाहिए, इन सब चीज़ों में data science की मदद ली जाती है, teams काफी मोटी salary दे के data science and analytics के professionals को hire करती है, और सिर्फ IPL ही नहीं, बाकी fields में भी आजकल data analyst का use करना, companies के लिए option नहीं, बलकि एक necessity बन गया market में sustain करने के लिए, और यही reason है कि यह इतनी popular skill बनती जा रही है, और इसका use करके लोग अपने career में बहुत तेज university के अलावा भी upgrade all over the world और भी बहुत सी degree offer करता है इसी format में, जैसे कि MBA IU Germany से, MS degree US की Clark University से, या BCA Australia की Deacon University से, इसके साथ मिलता है one-on-one mentorship और guaranteed placement assistance, सबसे अच्छी बात यह है कि यह सब आप अपने time के हिसाप से कहीं से भी पढ़ सकते हो, क्योंकि upgrade आपको flexible learning hours देता है, तो आप भी start करिए अपनी learning journey, अपने career को बहतरीन मनाने के लिए, click on the link in the description box to register, players के उपर बोली लगती है, यह भी बहुत ही controlled way में लगती है, 20 लाग से एक करोड का जिनका base price होता है, जिन players का, उनकी bidding 5 लाग से आप बढ़ा सकते हो, 1 से 2 करोड की bidding में आप 10 लाग से price बढ़ा सकते ह हर 3 साल में एक mega auction होता है, यह कभी-कभी आगे पीछे भी हो जाता है, जिसमें teams को 4 players छोड़के, बाकि सारी teams के players को release करना होता है, एक IPL team खरीदने में बहुत जादा पैसा लगता है, team खरीदना है, support staff और players की fees होती है, admin और operation cost, इसके बाद भी पूरे मन्द IPL के जो matches अलग जगह पे होते हैं, तो hotel और flights की ticket, बहुत सारा पैसा लगता है, और उसके बाद भी जो पैसा teams कमाती है, उसका 20% BCCI को देना होता है, इतना पैसा लगाने के बाद भी सिर्फ 20 करोड जीतने वाले team को मिलता है, तो IPL का business model है, वो काफी अलग है, कोई भी team इस 20 करोड के price money के भरो से नहीं रहती, तो IPL की team पैसा कैसे कमाती है, देखिए IPL की team की सबसे पहली और major income होती है broadcasting right, जिस channel के पास IPL के broadcasting rights होते हैं, सिर्फ वही channel IPL को दिखा सकता है, जैसे कि साल 2008 से 2017 तक broadcasting right सोनी के पास थे, तो उस time पे आपको अगर IPL देखना है, तो सोनी पे ही देख सकते इस चीज के लिए सोनी ने 10 साल के लिए 8200 करोड रुपे दिये थे, उसके बाद bidding होई और 2018 से 2022 तक के लिए स्टार इंडिया ने 16,347 करोड में broadcasting right खरीदे, ये जो पैसा आता है, ये 50% BCCI को जाता है, और बाकी 50% IPL teams में divide होता है, पहले इस पैसे में से 20% BCCI रखती थी औ 80% teams को जाता था, धीरे धीरे ये shares बढ़ा बढ़ा के अब ये 50-50% हो गया है, अब channels इतना जादा पैसा broadcasting rights के लिए देते क्यों है, all over world में IPL बहुत ज़्यादा देखा जाता है, अगर मैं 2019 के IPL की बात करूँ, तो 462 million लोगों ने IPL देखा था, और जब इतने लोग एक सा इसले सारे channels बोली लगाने के लिए ready रहते हैं, दूसरा source of income होता है title sponsorship, आपने देखा होगा IPL को कभी भी खाली IPL नहीं बोला जाता है, कभी उसको DLF IPL, कभी Vivo IPL, कभी Pepsi IPL और आज कल अब Tata IPL बोला जाएगा, IPL को सिर्फ IPL की बजाए अपनी company के नाम के साथ बुलवा आने के लिए 200 करोड दिये, फिर अगले 3 साल के लिए Pepsi ने 396 करोड दिये, उसके पास Vivo ने 2199 करोड दिये, 2018-2022 तक के लिए, चाइना और एंडिया विवाद के चलते फिर ये चीज Tata को दी गई 300 करोड पर एयर में, इसका जो भी revenue आता है, 60% BCCI रखती है और 40% team में डि association होता है, उसको जाता है, team के players जो T-shirt पहनते हैं, उसमें अगर आप कोई भी logo या नाम देखेंगे, तो उसके लिए brand पैसे देते हैं, पूरे match के दोरान उस ground की boundary के अंदर, कोई भी company के नाम आप देखोगे, जैसे की boundary ropes पे, wickets पे, helmet पे, bet पे, empire की T-shirt पे, जहां जहां भी आप नाम लिखा हुए देखोगे किसी company का, वो सब के लिए पैसे मिलते हैं, teams को, इसके बाद team के owner अपनी team के player से दूसरी company के ad भी करवाते हैं, जो भी ads team की jersey pen के player करते हैं, वो team के owner के पास जाता है, पैसा उसका, इसके साथ-साथ हर team owner के खुद के brands और promotions भी होते हैं, वो player इसके बाद सबसे last में ध्यान जाता है, winning amount पे, winning team को 20 करोड मिलते हैं, और runner-up को 12.5 करोड, जिसमें से 50% team का owner रखता है, और बाकी का 50% होता है, वो players में divide हो जाता है, भले ही कई arrangement में, BCCI revenue में हिस्सेदारी रखता है, लेकिन उसके बाद भी final जो एक team कमाती है, उसका 20% उ qualify करती हैं, तो बाकी teams के match तो बंद हो जाते हैं, लेकिन इन 4 teams को extra match खेलने को मिलते हैं, extra matches मतलब extra tickets, extra sponsors और extra पैसे, दूसरा फायदा ये होता है, कि जब team top में पहुंचती है, तो उसकी brand value बढ़ जाती है, उसको बाकी teams के comparative ली ज्यादा पैसे मिलते है, brands और sponsorship के, अब जो प extra matches खेलने को मिलते हैं, तो जो profit सिर्फ IPL तक रहता है, वो वहाँ पे match खेलने से और बढ़ जाता है, शुरू के 10 साल IPL teams घाटे में रही, यह वही time था जब deck and charges अपनी team के खिलाडियों को salary तक नहीं दे पारी थी, इसलिए BCCI ने deck and charges को terminate करके sunrises हैदरबाद बना दी थी deck and charges तो उस time पर sustain नहीं कर पाई, लेकिन बाकी teams sticky रही, क्योंकि यह सारी teams के खुद के brands और product थे, जिनका इन्होंने IPL team का use करके next level पर पहुँचा है, लेकिन जैसे ही star India ने media rights, दुगने और तिगने दामों में लिए, सारी teams को profit आना शुरू हो गया, और फिर title, sponsorship और बाकी advertisement के price भी एकदम से बढ़े, अब जो लोग IPL के इस arrangement के खिलाफ है, उनका कहना है कि main income इनकी spot fixing से होती है, एक दो cases जब राजिस्थान और CSK दो साल के लिए ban हुए, उसके अलावा मुझे कोई भी proof नहीं मिला, जहां पे spot fixing पकड़ी गई हो, तो अब यह होती है के नहीं होती यह एक बहस का मुद्दा है